वेलकूम टू स्पीरडानिंग डॉट एनु हम लोग आज देखने वाले हैं कि option का regular observation आप कैसे कहें इसमें हमको एक साथ add the money, in the money, or out of money calls में record रखने होगे और इससे आपको अच्छी खासी समझ आने वाली है कि कितने तरह के call put को खरीदने से कॉम्बिनेशन बनाने से आपको profit मिल सकता है और कौन से call or put को किस strike price के call or put को sell करने से, short sell करने से के write करने से आपको profit मिल सकता है तो किस तरीके से करने वाले हैं date wise आप record रखेंगे पहले column में dates होगे suppose आपने लिका 1st April, 2nd April, 3rd April, 4th April, 5th April और इसके साथ में हम add the money call अभी 50 चल रहा है suppose 7555 तो add the money call होगा 7550 का 7550 यहां नहीं नज़र आ रहा है यहां most active call में 7500 का call और 7500 का put इसको add the money की तरह consider कर लेंगे और दोनों का total लिख लेंगे आपको लिखना है previous close दोनों का 7500 का call और 7500 के put का यह 7500 का call यहां पर है 81 रूपीज और 7500 का call 143 यहां पर है दोनों का total किया फिर last price का 67 है इसका 147 है इसका total किया तो आपको हर सुभे शाम अगली सुभे शाम अगली सुभे शाम अगली सुभे शाम इसका total करके देखते जाना है अब हम बात करते हैं 7500 से अगला जो strike price यह out of money calls में 7600 का call out of money है और 7400 का put out of money है तो 7600 का call और 7400 का put इन दोनों का combination इसमें आप previous close को total कर लेंगे और साथ में last price को total कर लेंगे यहां पर previous close 89 है यहां पर 52 है 89, 52 का total हो गया लगभग 90 plus 51, 44 के आसपास और यहां पर फिर हम last price को देख रहे हैं 89 plus 42 यहां पर 10 point आपका total कम आ रहा है तो इसका यह मतलता है कि 142 की बजाए total 132 ही आ रहा है ऐसे में हम अगर इसको short sell करके जाते हैं इस combination को तो 10 point हमको profit में मिल जाते हैं अब इसके बाद अगले strike price और दूर की 7700 का call और 7300 का put 3700 का call 50 rupees का है 7300 का put 33 का है 50 33 83 होता है और यहां पर हम इसका total देखते हैं 23, 24 and 47 फिर से total कम हो रहा है तो आप अगर इसको short sell करके जाते हैं आपको अच्छा पैसा मिलता खास तोर पे यह premium कम क्यों हो रही है total में क्योंकि nifty range bound है पिछले 4-5 दिनों से तो जब भी nifty range bound होगी तो call put के combination का total कम हो जाएगा तो ऐसे हम नियर out of money, far out of money ATM1, ATM2, ATM3 और इसका combination ATM1, ATM2, ATM3 से करके रख सकते हैं मतलब out of money call put first, out of money call put second और out of money call put third strike price का total और compare करें last price और previous close का उसके बाद ऐसा ही आप in the money के लिए भी करके देख सकते हैं इंद मनी में किक उल्टा हो जाने बाला है इंद मनी में हम उल्टा combination देखने वाले हैं इंद मनी देखने के लिए आप option chain के इस्तिमाल कर ले तो शायद आपको ज़्याद मुदद मिलेगी option chain में आप चले गए और महां पर देखिए यह जोई है light yellow से highlight किया हुआ है यह सब इंद मनी हैं तो हम इनका combination बना लें आप यहां 7550 और 7600 का combination बना लेंगे फिर 7500, 7600 का बना लेंगे, 7400, 7700 का बना लेंगे यह देखिए पहले हम 7400 का put ले रहे थे और 7700 का call ले रहे थे अब इंद मनी में इसका उल्टा कर रहे हैं आप 7700 का put ले रहे हैं और 7400 का call ले रहे हैं और अगले दिन यहां पर आपको open high low close देखने को नहीं मिल रहा है तो आपको अगले ही दिन देखना होगा कि इसका आखिर में क्या हुआ आखिर में कितना change इन में आया है पूट में net change आया है 20 पाइंट का और 7400 के call में net change आया है 4 पाइंट का यह net change 4-5 पाइंट का आया है तो आपको 12 पाइंट यहां पर भी मिल रहे है तो आप यह detail देख सकते हैं बस आपको इंद मनी calls में एक बात कधियार रखना है इनकी बीडो रास्क प्राइंट में difference है तो जब यह आप इसमें ट्रेट करेंगे आपको उस तरह की परिशारी का सामना करना पड़ेगा जैसे 7700 का पूट जो है 162 165 यह तिन पाइंट का इसमें difference है तिन पाइंट तो फिर भी चलो हो जह सकते हैं लेकिन उदर हम 7400 का देखने गए उदर 217 220 है लेकिन next strike price पर जब आप जाते हैं 7300 का call देखते हैं तो 299 306 है मतलब 75 के difference हो गया ऐसे पिर हम इदर 7800 का पूट देखने जाएंगे तो 234 237 है इन दोनों का combination इसको भी आप total करेंगे इसका भी difference देखेंगे इससे आपको पता लगेगा कि actually इनके behavior में क्या difference आता है और यह record अगर आप 2 महिने तक रख लेते हैं तो जिन्दकी पर सबसे सेफ तरीके से आपके साब बना सकते हैं हम पहले आपको बता चुके हैं कि जो traders होते option में trade करने वाले 70% time option को sell करते हैं और 30% time option को value good को buy करके पैसा बनाते हैं तो आपको इनको short sell करके write करके अच्छा पैसा बनाने के लिए study करना है इसमें थोड़ी सी मेहनत है जब आप हमसे class में बात करेंगे तो हम आपको lessons में एक format बना के भेज भी देंगे जिससे आपको आसानी हो जाए कि आप अपना यह record बहुत systematic रख सकें और आपको परिशानी कम से कम हो बागी जो doubts होंगे वो आपसे जो टेलिफोनिक classes उसमें हम discuss करेंगे Thank you very much by speedearning.n